इस चैप्टर में डेजी तारों को कहा गया है और जो पोएट है वह सारे तारों को अपने सपने में छोटे छोटे डेजी के रूप में देख रहा है और इस चैप्टर को पोएट एक छोटे बच्चे के माध्यम से बता रहा है तो इस चैप्टर में पोएट कहता है कि साम को जब मैं बिस्तर पर जाता हूं तो मुझे लगता है कि तारे ओवर हेट चमक रहे हैं overhead means poet को ऐसा लगता है कि तारे उसके ठीक सिर के उपर चमक रहा है poet सपने में देखता है कि वहाँ पर छोटे सफेड डेजी है और घास का एक मैदान भी है जिसमें कि यह छोटे-छोटे डेजी के फूल डोट के समान एक अलग ही चमक रहा है और अक्सर जब मैं ऐसा सपना देख रहा होता हूँ तो मैं आस्मान के उस पार चंद्रमा को जाते हुए पाता हूँ जहां पर एक प्यारी और सुन्दर लेडी डेजी के फूल को इकठा करने के लिए आ रही होती है और तभी जब मैं सुबह में उठता हूँ तो आस्मान में कोई तारा नहीं बचा होता तब पोएट अपने मन ही मन सोचता है कि उस लेडी ने सारे डेजी मिंस तारों को उठाया और सहर के घास के मैदानों में उन्हें नीचे गिरा दिया इस तरह से जो है यह हमारा पूरा चैप्टर फिनिश होता है मैं आपसे उम्मिद करती हूँ कि आप इस वीडियो को देखिए और समझे थैंक यू हैव नाइस डे